So welcome back to channel दोस्तों, स्वागत है आपका एक और वीडियो में। इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं कि हमें कब जो है ना OTM call option या फिर पुट ऑप्शन बाय करना चाहिए। तो आज की वीडियो में हम यही बताने वाले हैं कि OTM call और पुट ऑप्शन कब बाय करना चाहिए। तो वीडियो में बने रहिए, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर मैंने एक स्क्रीनशॉट लिया है, ये प्रीवियस मार्केट का है, लगभग लगभग ये, ये वीकली एक हफ्ते या दो हफ्ते का होगा, जब मार्केट यहाँ पर बैंक निफ्टी का स्क्रीनशॉट लिया गया है, जब ये इक्यावन हज़ार आठ सौ से था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये प्राइस जो है ना यहाँ से इक्यावन हज़ार, ये आप देख सकते हैं आठ सौ से ये प्राइस कहाँ गया था, सीधा गया था ये बावन हज़ार तीन सौ गया था, ठीक है। ये बैंक निफ्टी का चार्ट है, इंडेक्स का है, दस मिनट का टाइम फ्रेम मैंने लगाया हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मार्केट ये क्या किया, पहले जो है ना ये नीचे आया था, ठीक है। यहाँ से जो है ना एक ये क्लियर कट जो है ना यहाँ से एक रिवर्स मिला था, ये आर एस आई का double double bottom R S I diversion बना था। यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लियर कट ये लोअर लो दिखाया है, लेकिन यहाँ पर जो है ना ये आर एस आई फ्लैट था, ठीक है। तो ये कंडीशन था, ठीक है। लेकिन हमें एंट्री यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये आ, मेरा सिस्टम है, यहाँ पर मैंने प्योर पॉइंट लगाया है, फिबोनाची प्योर पॉइंट और एक मूविंग एवरेज लगाया है, ठीक है। मूविंग एवरेज यहाँ पर ट्वेंटी, फिफ्टी, हंड्रेड और ये टू हंड्रेड है, ठीक है। तो प्राइस देखिए यहाँ पर ये यहाँ पर ये कंसोलिडेशन किया ट्वेंटी पीरियड मूविंग एवरेज के ऊपर। आरएसआई को भी देखेंगे तो ये डाउन ये डाउन ट्रेंड में था, डाउन ट्रेंड से ये अप ट्रेंड में कन्वर्ट हुआ और ये आरएसआई फोर्टी के ऊपर, फोर्टी, फोर्टी फाइव के ऊपर जो है ना यहाँ से एक मोमेंटम दिखाया, ठीक है। तो सेम जो है ना यहाँ से आप देख सकते हैं ये ट्रेंड यहाँ पर जो है ना डाउन ट्रेंड से अप ट्रेंड में चेंज हुआ, ठीक है, ठीक है। ये सीधा गया आपके पास प्योर के पास, आप बोल सकते हैं टू हंड्रेड मूविंग एवरेज के पास गया, ठीक है। ये आप देख सकते हैं एंट्री जो बना यहाँ पर, यहाँ पर ये support twenty period moving average और ये आरएसआई को देखेंगे, ठीक है। तो हमें OTM call option कब बाई करना चाहिए इसके बारे में वीडियो है। तो सबसे पहले इंडेक्स को समझते हैं यहाँ पर कि यहाँ पर एग्जैक्ट एंट्री आप देख सकते हैं ट्वेंटी पीरियड मूविंग एवरेज के ऊपर ये कंसोलिडेशन किया, उसके बाद जो है ना कंटिन्यू किया। इसी को आप देखेंगे तो यहाँ पर एक बनता है ये, ये आपका ये, ये फ्लैग पैटर्न है, ये फ्लैग पैटर्न बना, कंटिन्यू किया, इसे कंटिन्यूशन पैटर्न बोला जाता है। फ्लैग पैटर्न हो गया, ये आपका फ्लैग पैटर्न हो गया, ये आपका हो गया रेक्टेंगल हो गया, इसे जो है ना ऊपर बोला जाता है, इसे कंटिन्यूशन पैटर्न बोला जाता है। आपने जॉन मर्फी की किताब पढ़ा होगा तो आपको ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। ये, ये ट्रेंड को कंटिन्यू किया। सी देखिए ये यहाँ पर आप इसी को जो है ना ये रिपीट हुआ है, ये, ये यहाँ पर भी सेम रिपीट हुआ है, ये दो बार रिपीट हुआ है सेम, यहाँ पर आप देखेंगे तो ये फ्लैग पैटर्न यहाँ पर कंटिन्यू किया है, ठीक है।
इलियट वेव थ्योरी के अनुसार आप जानते होंगे तो ये पांच बार में जो है ना ये मोमेंटम करता है ए, ठीक है। ये पहला एक वन हो गया, टू हो गया, ये थ्री हो गया, ये फोर हो गया, ये फाइव हो गया। तो ये इसे फाइव फाइव वेव्स में जो है ना ये मूव करता है। कभी भी जो बुल मार्केट होता है ये फाइव वेव्स में, और जिसका जो करेक्शन होता है इस प्रकार से जो होता है करेक्शन जो है ना ये एबीसी के फॉर्म में होता है, फिर यहाँ से ट्रेंड पकड़ता है। फिर तो इस तरीक़ा से मूवमेंट करता है। मार्केट का साइकिल को समझना है तो आपको मूविंग एवरेज आना चाहिए और इलियट वेव थ्योरी आना चाहिए, बाकी सारा खेल जो है ना इसी का then है, ठीक है। तो ये साइकिल को भी बताता है मूविंग एवरेज और ये इलियट वेव थ्योरी भी आपको बताता है, तो ये जजब कर लेता है, ठीक है। तो एंट्री यहाँ पर परफेक्ट देखने वाले हैं। टारगेट जो है ना आपका प्रीवियस स्विंग रहेगा, ये जो प्रीवियस स्विंग रहेगा वो आपका टारगेट रहेगा, या फिर प्रीवियस स्विंग का जो हाई रहेगा वो आपका टारगेट रहेगा। तो अब इसमें आप देखते हैं कॉल ऑप्शन में, अब सारा खेल जो है ना स्ट्राइक प्राइस का है, तो स्ट्राइक प्राइस को सेम लेने वाला हूँ। सबसे पहले मैं लूँगा इक्यावन हज़ार आठ सौ का स्ट्राइक प्राइस लूँगा, उसके बाद जितना हो सके दूर दूर का जो ओटीएम है उसको मैं एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। इसको मैं थोड़ा खिसका लेता हूँ ताकि आपको समझ में आए। ये देखिए, सबसे पहले यहाँ पर आ, कौन सा स्ट्राइक प्राइस है, इक्यावन हज़ार आठ सौ, ठीक है। ये ये थोड़ा दूसरा हो गया, इक्यावन हज़ार आठ सौ का मैं यहाँ पर कॉल ऑप्शन निकालता हूँ। यहाँ पर नहीं, इक्यावन हज़ार आठ सौ है, तो मैं दूर का यहाँ पर स्ट्राइक प्राइस यहाँ पर लिया हुआ हूँ। इस दूर का स्ट्राइक प्राइस आप देख सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं कि देखिए बावन हज़ार पाँच सौ का बहुत दूर का स्ट्राइक प्राइस मैंने लिया हुआ है। पहले देखेंगे तो ये तो इक्यावन आठ सौ है, तो मैंने बावन बावन हज़ार पाँच सौ का कॉल ऑप्शन लिया हुआ है। आपको नॉइस आ सकता है, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बावन हज़ार पाँच सौ का कॉल ऑप्शन यानी कि दूर का वही सोलह तारीख वाला है। आप देख सकते हैं सोलह तारीख वाला स्ट्राइक प्राइस लिया हूँ। सेम यहाँ पर ट्वेंटी पीरियड मूविंग एवरेज के ऊपर यहाँ पर कंसोलिडेशन किया है। सेम आरएसआई को भी देखेंगे तो ये आरएसआई फोर्टी के ऊपर यहाँ पर जो है ना ये ट्रेंड को चेंज किया है। सेम एग्जैक्ट एंट्री, इतना कॉल ऑप्शन है, दूर का ओटीएम है, तो ये दूर का ओटीएम तो ही बाय करना चाहिए आपको जब ये सिस्टम के साथ मैचिंग करे। दूर तक हज़ार पॉइंट हो, पंद्रह सौ पॉइंट हो, जितना हो सके आपका दूर, तो सिस्टम में जहाँ तक ये मैचिंग करे वहाँ तक आपको यहाँ पर ये एंट्री परफेक्ट मिलेगा। टारगेट हो सकता है ये प्रीवियस स्विंग में मैंने बोला था, प्रीवियस स्विंग अलग अलग डेल्टा के अनुसार जो है ना स्ट्राइक प्राइस के अनुसार जो है ना यहाँ पर टारगेट हो सकता है। तो टारगेट भी यहाँ पर आप देखेंगे तो ये twenty period two hundred moving average के पास गया है, लेकिन एग्जैक्ट एंट्री जो है ना, चाहे दूर का एटीएम प्राइस हो, दूर का ओटीएम प्राइस हो, दूर के ओटीएम प्राइस में देखिए एग्जैक्ट एंट्री यहाँ पर दिखाई दे रहा है। आरएसआई ये जो मूविंग एवरेज है ना ये परफेक्ट एंट्री दे रहा है इक्यावन आठ सौ से लेकर बावन पाँच सौ, ठीक है, यानी कि सात सौ point OTM, seven hundred point OTM के में भी यहाँ पर आप देखेंगे तो एक एग्जैक्ट एंट्री बता रहा है मूविंग एवरेज और ये आरएसआई। और आगे देखते हैं यहाँ पर आगे यहाँ पर आप देखते हैं ये इक्यावन बावन हज़ार आठ सौ यानी कि थाउजेंड पॉइंट थाउजेंड पॉइंट यहाँ पर आप देखेंगे OTM है, आउट ऑफ मनी है, तो वो भी एग्जैक्ट एंट्री बता रहा है। ये ट्वेंटी पीरियड का मूविंग एवरेज में कंसोलिडेशन किया है, ठीक है। ये आरएसआई को भी देखेंगे तो ये एग्जैक्ट एंट्री बता रहा है, ठीक है। तो ये परफेक्ट मैचिंग हो रहा है थाउजेंड पॉइंट OTM में। थाउजेंड पॉइंट OTM में भी सिस्टम जो है ना एग्जैक्ट मैचिंग हो रहा है। तो जितना दूर तक आपका आ, ये जो स्ट्राइक प्राइस है ये मैचिंग करता है आपके सिस्टम के साथ, ठीक है, तो वहाँ पर आपको एंट्री बनाना है। और टारगेट देखिए ये भी 200 मूविंग एवरेज के पास गया, प्रीवियस स्विंग के पास गया, ये पिवट के पास गया। तो ये आप देख सकते हैं एग्जैक्ट एंट्री तभी बनाना चाहिए जब सारा सिस्टम के अंतर्गत आए, जितना दूर का OTM रहेगा आपका सिस्टम के साथ मैचिंग करेगा। जैसे कि एक बार और मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये आप देख सकते हैं सेम यहाँ पर मैचिंग खाया है, सेम यहाँ पर आप देख सकते हैं आरएसआई और ये मूविंग एवरेज ने परफेक्ट एंट्री दिया है इक्यावन आठ सौ का। यही आप देख सकते हैं ये जो इंडेक्स है यहाँ से मोमेंटम आया था सेम, तो ये यहाँ पर मैचिंग कर सकते हैं अपने सिस्टम के अनुसार। जैसे आपका ये सिस्टम के अनुसार मैचिंग खाता है, आप देख सकते हैं यहाँ पर आप एक बेहतरीन एंट्री बना सकते हैं। इसी तरीक़ा से OTM call option को बाई करना चाहिए। ये रहा आज का वीडियो जिसमें मैंने बताया कि आपके सिस्टम के साथ अगर वो एंट्री मैचिंग कर रहा है, चाहे वो हज़ार पॉइंट पंद्रह सौ पॉइंट का OTM क्यों ना हो, तो आपको वहाँ पर बाई करना चाहिए ऑप्शन को, चाहे वो कॉल हो चाहे पुट हो। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए चैनल सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।